Hello guys, welcome to mystic Hindi tarot. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक हो, अपना ख्याल रख रहे हो और पॉजिटिव सोच रहे हो। आज की रीडिंग हमें candle wax reading कर रहे हैं। सो, आज खुला है एक PORTAL जिसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग इफेक्ट देखने मिलेगा, क्योंकि आज है 2 फरवरी 2022। जैसे कि आप जानते हो, I know कि इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोस और बने हैं दूसरे चैनल्स पे भी, आपने वो भी देखे होंगे, लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी you know इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाऊं। मैं इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाने वाली थी, बट uh, मुझे लगा कि बनाना चाहिए। सो, मैं क्योंकि फेब्रुअरी की रीडिंग आज करने वाली थी, लेकिन मैंने सोचा कि पहले इसको क्लियर कर दे और फिर क्योंकि इसकी इम्पोर्टेंस आज ज़्यादा है, फिर कल हम लोग फेब्रुअरी की रीडिंग करेंगे, ठीक है। सो, uh, जैसे कि आप जानते हो 2 फरवरी 2022, तो 5 टाइम्स 2 बहुत ही पावरफुल एंजलिक नंबर है ये, और 2 नंबर डिनोट करता है मून को, ठीक है। और मून किससे जुड़ा होता है, मैंने हमेशा आपको बताया है, मून जुड़ा होता है हमारे इमोशन से, हमारे डायरेक्टली लिंक्ड होता है, उसका इफ़ेक्ट डायरेक्ट डायरेक्टली होता है हमारे इमोशंस से, इमोशंस पे, ठीक है। तो डेफिनेटली इसका आपके या आपके पर्सन के इमोशंस पे भी स्ट्रॉन्ग इफ़ेक्ट पड़ा होगा। So let's start this reading now. देखते हैं कि क्या असर हुआ है आपके पर्सन के इमोशंस पे इस PORTAL का, ठीक है। सो, मैं इसको लाइट कर लेती हूँ and let's start the reading. Focus हमेशा की तरह आपको अपने पर्सन पे रखना है, उन पे ध्यान देना है, उन पे फोकस लाना है अपना। Now let's start. इसको करते हैं लाइट। मैं इसको फैन को ऑफ कर देती हूँ, sorry for that. Okay, so अब देखते हैं, मैं कैंडल को लाइट कर लेती हूँ। मेडिटेट करिए, फोकस करिए अपने पर्सन पे, सोचिए उनके बारे में। सो, मैंने कैंडल को यहाँ पे लाइट कर लिया है, I hope आपको दिखाई दे रहा है। ओके, जितना क्लियर फोकस रखोगे उतनी क्लियर एनर्जीज यहाँ पे पिकअप होंगी। क्या असर हुआ है आपके पर्सन के feelings पे, क्या एनर्जी शिफ्ट आई है, मेजर बदलाव क्या आए हैं आपके पर्सन के feelings में? डिवाइन प्लीज़ गाइड करें, क्लियर मैसेजेस दीजिए, क्लियर साइंस दीजिए। काफ़ी लोग तो मुझे लगता है ऑलरेडी रीयूनाइट हो गए हैं। काफ़ी लोगों का रीयूनियन मुझे लगता है न्यू मून के आसपास हुआ है। कमेंट में ज़रूर बताइएगा, बहुत सारे लोग यहाँ पे रीयूनाइट हुए हैं, ऑलरेडी रीयूनियन हो चुका है। <clears throat> या फिर जिनका रीयूनियन नहीं हुआ है, मुझे लगता है आपके पर्सन को बहुत स्ट्रॉन्गली वो नीड, वो अर्ज हो रही है आपके तरफ बढ़ने की, और ये रीयूनियन मुझे लगता है बहुत जल्द हो सकता है काफ़ी लोगों के लिए, ठीक है। ओके, सबसे पहले तो जो मुझे आपके पर्सन की फीलिंग नज़र आ रही है वो ये है कि आपके पर्सन आपको लेकर बहुत इनसिक्योरिटी फील कर रहे हैं, बहुत इनसिक्योर फील कर रहे हैं, ठीक है। जब से न्यू मून लगा है, ये PORTAL खुला है, आपके पर्सन आपको लेकर बहुत ज़्यादा इनसिक्योर है। उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि आपकी लाइफ में कोई और आ जाएगा, आपकी ज़िंदगी में, आपके दिल में कोई और जगह बना लेगा, आपको उनसे कोई और छीन लेगा। सो, कहीं ना कहीं ये इनसिक्योरिटी बढ़ रही है इस वक्त। आ, ये आप पे डोमिनेट करना चाहते हैं, ये आपको सिर्फ अपना बनाना चाहते हैं, ये आपको सिर्फ अपना मानते हैं। They can't see you with anyone else. वो इवन आपके बारे में सोच भी नहीं सकते हैं कि आपको किसी और के साथ इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। सो, वो एक इनसिक्योरिटी बढ़ गई है इस पर्सन के अंदर। हो सकता है काफ़ी लोगों के लिए आपके पार्टनर ने थर्ड पार्टी को चूज़ किया या किसी थर्ड पर्सन को आपके ऊपर प्रायोरिटाइज़ किया, गलत डिसीजंस लिए, गलत पर्सन को चूज़ किया, और उसका पछतावा या उसकी रियलाइजेशन कहीं ना कहीं मुझे लगता है आपके पर्सन को हो रही है। उन्हें ये समझ आ रहा है कि उन्होंने गलत डिसीजन लिया, गलत इंसान को चुना, गलत लोगों की बातों पे विश्वास रख के एक गलत राह पे चले गए, तो पछता रहे हैं, रिग्रेट कर रहे हैं, ठीक है। <clears throat> बहुत लोगों को बहुत जल्द एक प्यार का एक ब्यूटीफुल सा इस पर्सन की तरफ से ऑफ़र आ सकता है। किसी किसी के लिए नया लव ऑफ़र भी आ सकता है, नया पर्सन, टोटली फ्रेश एनर्जी भी मुझे यहाँ पे दिख रही है कुछ लोगों के लिए। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप पुराने किसी पर्सन के साथ, जिनके लिए मन को मन में जिनको रख कर ये रीडिंग देख रहे हो, उनके लिए उनको आप मौका देना चाहते हो, उनके ऑफ़र को एक्सेप्ट करना चाहते हो, या ये जो नया पर्सन आ रहा है उसके ऑफ़र को एक्सेप्ट करना चाहते हो, ठीक है। बट दो लोगों के भिड़न या दो लोग मुझे इस रीडिंग में दिख रहे हैं जो आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, ओके, और बहुत जल्द आपको कोई ऑफ़र आ सकता है। बहुत सारे लोगों के लिए मुझे लगता है आपके पर्सन की फैमिली उन्हें किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा उनके पीछे पड़ी है, बहुत ज़्यादा प्रेशर कर रही है, ठीक है। अब ये प्रेशर हर एक के लिए हो सकता है, किसी अलग अलग रीज़न को लेकर हो। किसी के लिए मे बी आपसे शादी ना करने का प्रेशर, किसी किसी के लिए किसी और से शादी करने का प्रेशर, किसी किसी के लिए करियर का प्रेशर, ठीक है। तो अब ये प्रेशर किस तरह का है ये आप बेटर जानते हो, कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन यहाँ पे फैमिली थोड़ी सी डोमिनेटिंग है आपके पार्टनर की। बहुत लोगों के पार्टनर के फैमिली बहुत डोमिनेटिंग है, हमेशा उनके कुछ ना कुछ एक्सपेक्टेशंस रहते हैं आपके पार्टनर से, <clears throat> जिसकी वजह से या कह लो जिसका असर आपके रिश्ते पे ट्रिमेंडसली देखने को मिलता है, ठीक है। इस PORTAL के खुलने के बाद एक चीज़ मैं देख रही हूँ कि आपके पर्सन अपने दिमाग से आपके यादों को या आपको अपने जहन से नहीं हटा पा रहे हैं, कंटिन्यूसली आपके बारे में सोच रहे हैं। डे ड्रीमिंग बहुत ही ज़्यादा चल रही है यहाँ पे। <clears throat> आपको बहुत ज़्यादा याद किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं लिटरली। मतलब आ, लोग तो रात में सपने देखते हैं, आपके पर्सन तो दिन में खुली आंखों से ही आपके सपने देख रहे हैं, ठीक है। कोई स्ट्रॉन्ग डिसीजन जो पेंडिंग था, कब से लेना चाहिए था, लेकिन इस पर्सन ने टाला, उस डिसीजन को आगे ढकेला, वो फाइनल डिसीजन आपके पर्सन लेते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो अगर ये डिसीजन का वेट आप भी कर रहे थे तो it is a good news for you कि ये डिसीजन जल्द ही ये पर्सन आपको सुनाएंगे, ठीक है। अभी बहुत सारे लोग देख रहे हैं, सबके लिए ये डिसीजन कुछ अलग-अलग हो सकता है। किसी के लिए कमिटमेंट का डिसीजन, <clears throat> किसी के लिए थर्ड पार्टी को छोड़ने का डिसीजन, या कुछ भी, it can be anything for you. Comments में ज़रूर बताइएगा ये डिसीजन कौन सा है जिसका आप भी इंतज़ार कर रहे हो, क्योंकि वो डिसीजन जल्द ही आपके, आपको सुनाई देगा इस पर्सन की तरफ से। मुझे ऐसा भी लगता है जब से आपसे दूर हुआ है ये पर्सन, ठीक है, जब से दूरी आई है आप दोनों के बीच में, इनके लाइफ में कुछ खास सक्सेस या कह लो खुशियाँ, अबंडेंस नहीं आई है, ठीक है। जैसे कि जैसे आपने छोड़ दिया या जैसे इस पर्सन ने आपसे दूरी बना ली, सेपरेट हो गए आपसे, जैसे कि सब कुछ इनसे दूर कर दिया गया हो, ठीक है। तो एक बहुत ही डिफ़िकल्ट सिचुएशन से या डिफ़िकल्ट वक्त से गुजर रहे हैं आपके पार्टनर। इनके लिए भी एक एक दिन काटना मुश्किल है, they are going through a lot, ठीक है। <clears throat> किसी किसी के लिए जैसे मैंने बोला family problems, career problems, financial problems, health problems भी हो सकते हैं, ठीक है। बट they are healing. मुझे एक स्ट्रॉन्ग फास्ट इंटेंस हीलिंग होते हुए दिख रही है। किसी किसी के पार्टनर तो ऑलरेडी हील हो चुके हैं, उनकी अवेकनिंग हो चुकी है, शैडो वर्क कंप्लीट हो गया है, इनर वर्क कंप्लीट हो गया है, ठीक है। ये पर्सन मुझे लगता है कि जैसे ही इस PORTAL का असर ये सबसे ज़्यादा इस पर्सन पे पड़ा है कि वो अपने से ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं, आपकी खुशी किस में है, वो आपको कैसे खुश रख सकते हैं, वो आपको कैसे प्यार दे सकते हैं, कंप्लीट you know एक लव स्टोरी कैसे रख कर बना सकते हैं अपनी। आपको, आपको जो दर्द दिया है, जो चीट किया है, जो पेन दिया है ना, ये उसको ठीक करना चाहते हैं। इनका पूरा इंटेंशन वही है कि मैं इस पर्सन को हील करना चाहता हूँ, मैं इसको प्यार देना चाहता हूँ, ठीक है। <clears throat> बहुत लोगों के बीच ऑलरेडी मुझे एक नई साइकिल बिगिन हुई है, ऐसा दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। एक रोमांटिक ब्यूटीफुल साइकिल बिगिन हुई है, सारी टॉक्सिसिटी, सारी ऑब्स्टेकल्स, सारे परेशानियाँ ख़त्म हो गई है, या तो होने वाली है बहुत ही जल्द, ठीक है। क्योंकि एक नई रोमांटिक साइकिल मुझे बिगिन होते हुए दिख रही है। जैसे मैंने रीडिंग की शुरुआत में ही बोला, या तो ये किसी नए पर्सन के साथ होगी या तो ये किसी पुराने पर्सन के साथ होगी, ठीक है। <clears throat> आपके पर्सन अब तैयार है आपकी हर बात मानने को, आपके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करने को, आपके सामने झुकने को तैयार है ये पर्सन, आपकी हर बात मानने को तैयार है, ठीक है। किसी किसी के लिए मुझे लगता है इस पर्सन का मैसेज आएगा, कॉल आएगा और ये आपको सीधा बात बोलेंगे कि चलो सॉर्ट आउट कर लेते हैं, बातचीत करके हल निकालते हैं जो भी है, ठीक है। चुप चुप रहने से क्या होगा या दूर रहने से क्या होने वाला है, let's sort it out, let's talk it out, ठीक है। हल निकालते हैं इस चीज़ का। कुछ क्लियर कम्युनिकेशन हो सकता है आज किसी किसी के पर्सन के साथ उनका। बहुत सारे लोगों का इनर वर्क ऑलरेडी यहाँ पे चल रहा है, इन प्रोसेस है, ठीक है, बट बहुत ही फास्ट हो रहा है, तो इसका असर भी रिश्ते पे बहुत पॉजिटिव पड़ेगा। क्योंकि जब इंसान इनर वर्क करता है, शैडो वर्क करता है, जब अपने अंदर झांकता है, अपनी गलतियों को, अपनी परेश अपने वजह से होने वाली प्रॉब्लम्स को मिटाता है या उस पर एनालाइज करता है, तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती है, बहुत पॉजिटिव हो जाती है, ठीक है। सॉलिड ऑफर भी आ सकता है बहुत सारे लोगों को, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट मिल सकती है पर्सन की तरफ से, शादी की, या फिर कुछ तो ऐसा जो आपको क्लैरिटी दे देगा, अश्योरेंस दे देगा कि हाँ ये पर्सन मेरे साथ रहना चाहता है या ये मेरे साथ लॉन्ग टर्म रहेगा। किसी किसी के लिए मुझे लगता है न्यू मून से काफ़ी हैवी एनर्जी में है आपके पार्टनर, सो नहीं पा रहे हैं, इंसोम्निया जैसी एनर्जी मुझे लग रही है, ठीक है, सो नहीं पा रहे बिल्कुल भी रात को। या तो ये आपकी एनर्जी है या तो आपके पर्सन की एनर्जी है, ठीक है। <clears throat> कोई है जो न्यू मून से ही सोया नहीं है ठीक से, ठीक है। देखिए आपके पर्सन को बेसिकली ये चीज़ रियलाइज़ हो गई है कि वो जो प्यार आप उन्हें देते हो, जिस तरह से आप उनकी केयर करते हो, आप उनकी रिस्पेक्ट करते हो, आप उनकी वैल्यू करते हो, वैसा उनसे कोई भी प्यार नहीं कर सकता, या वो जगह जो आपने उनके दिल में बनाई है वैसा कोई भी नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है, ये रियलाइज़ होना भी बहुत बड़ी बात है अपने आप में।
कुछ कुछ केसेस में मुझे लगता है थर्ड पार्टी ने बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा है, बट थर्ड पार्टी मुझे ख़त्म होते हुए दिख रही है बहुत ही जल्द। काफ़ी लोगों के लिए आने वाले दो तीन हफ्तों के अंदर अंदर थर्ड पार्टी का सिचुएशन ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इवन फोर वीक्स भी लग सकते हैं, ठीक है, और किसी किसी के लिए फोर मंथ्स भी लग सकते हैं, लेकिन third party once and for all ख़त्म हो जाएगी बहुत सारे लोगों के लिए, चाहे थर्ड पार्टी किसी भी तरह की हो, लाइक रोमांटिक हो या फ्रेंडशिप वाली थर्ड पार्टी है, किसी के साथ आपके पर्सन ज़्यादा क्लोज हो गए हैं या फ्रेंड्स की वजह से कर रहे हैं परेशान, ठीक है, कुछ ना कुछ थर्ड पार्टी सिचुएशन जिस भी तरह की है, it's going to be over. मुझे काफ़ी लोगों के लिए पता नहीं क्यों ऐसी एनर्जी फील हो रही है। आप जो ये वीडियो इस वक्त देख रहे हैं, आप गुस्सा हो इस पर्सन से या नाराज़ हो किसी बात को लेकर, ठीक है, आपके मन में नाराज़गी है, आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो, आप किसी किसी ने तो आप में से ब्लॉक कर रखा है इस पर्सन को हर हर तरीके से, लाइक कहीं पे भी अनब्लॉक नहीं रखा है, सारी जगह पे ब्लॉक कर रखा है। और ये पर्सन जानते हैं कि आप इनसे नाराज़ हो या आप इनसे गुस्सा हो, ठीक है। <clears throat> नॉस्टैल्जिक हो रहा है आपके पर्सन, जो पुराना टाइम बिताया है, गवाया है एक दूसरे के साथ, दे मिसिंग it, वो फिर से रिक्रिएट करना चाहते हैं वो मोमेंट्स आपके साथ, क्योंकि उन्हें पुराने दिन जो बिताए हैं आपके साथ वो बहुत ज़्यादा याद आ रहे हैं, ठीक है। किसी किसी के लिए मुझे लगता है कि इस पर्सन को किसी तरह का एडिक्शन रहा है। अभी एडिक्शन अलग अलग तरीके के हो सकते हैं, किसी के लिए ड्रिंकिंग प्रॉब्लम, स्मोकिंग प्रॉब्लम, कुछ भी हो सकता है, I don't know what this is, लेकिन कोई एडिक्शन था जो आपके रिश्ते को बहुत ख़राब कर रहा था। अब एडिक्शंस इस तरह के भी होते हैं कि you know internet पे फ्रेंड्स बनाना या you know चुप चुप के लोगों से बातें करना आउट ऑफ रिलेशनशिप, चीज़ें छुपाना, झूठ बोलना, ये भी एक तरह का एडिक्शन ही है। किसी किसी को ऐसी एडिक्शन होती है। तो कोई बुरी आदत है, कोई एडिक्शन है जो आपके पर्सन सॉरी आपके रिश्ते को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रही थी, बट फाइनली मुझे लगता है कि वो एडिक्शन या वो बुरी आदत या तो ये पर्सन कॉन्शियसली छोड़ देंगे और या आपके लिए, या फिर एक यूनिवर्स इंटरवेन करेगा जहाँ पे अपने आप ये चीज़ें दूर होती जाएंगी उनकी ज़िंदगी से और वो आपके करीब आते जाएंगे, ठीक है। काफ़ी लोगों के लिए ये पर्सन बहुत जल्द, कुछ घंटों में ही, अगले कुछ घंटों में ही ये पर्सन आपके लाइफ में वापस आ जाएंगे। सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा, आप दोनों के बीच में जो भी मनमुटाव है सॉर्ट आउट हो जाएंगे, बातचीत होना शुरू हो जाएगा और क्लैरिटी आएगी। इवन सॉलिड कमिटमेंट भी आपको मिल सकता है नेक्स्ट फ्यू आवर्स में ही बहुत सारे लोगों के लिए, ठीक है। <clears throat> आपके पर्सन को पता नहीं कौन बार बार नेगेटिवली इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है। जब भी वो आपके बारे में अच्छा सोचने लगते हैं तो कोई तो है उनके ज़िंदगी में, उनका दोस्त या उनके कज़न या पता नहीं कौन है, थर्ड पार्टी है कोई, जो बहुत ज़्यादा आपके पर्सन के मन में आपके खिलाफ चीज़ें भर के आपके अगेंस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये मुझे ज़्यादातर तो इनके दोस्त नज़र आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे दोस्त होने से तो ना होना बेहतर है। और अपने दोस्तों की वजह से इन्होंने भी काफ़ी समय तक आपको होल्ड पे रखा, ऑन एंड ऑफ सिचुएशन दिया आपको, आपको बहुत दर्द दिया, बहुत पेन से फील गुजारा है आपको। अभी भी मुझे लगता है ये पर्सन अपनी feelings, इतनी ज़्यादा feelings हैं इनके अंदर, फिर भी हाइड करते हैं, they don't show their feelings, ठीक है। बहुत ज़्यादा हाइड करके रखते, छुपा के रखते हैं feelings को अपने अंदर। बट अब ये पर्सन क्लियरली अपनी feelings एक्सप्रेस करेंगे आपके सामने, ठीक है। जो है जैसा है, आपको अच्छा लगे बुरा लगे, they are going to express how they feel, ठीक है। क्लैरिटी आने वाली है आपके रिलेशनशिप में, आपके आ, आप दोनों के बीच में बेसिकली। लिटरली मुझे लगता है कि आ, ये पर्सन जितना सोचते हैं ना आपके बारे में, लाइक like, जितना सोच रहे हैं करंटली, मुझे नहीं लगता कि आ, इतना आपके बारे में कभी भी किसी ने सोचा होगा, इतना मिस आपको किसी ने किया होगा जितना ये पर्सन आपको मिस करते हैं। राइट now जब आप ये वीडियो भी देख रहे हो, they are missing you, they are thinking about you, ठीक है। चाहे वो कुछ भी कर रहे हो अपने लाइफ में, वो आपसे एक मौका चाहते हैं, एक चांस चाहते हैं, ठीक है। बट कहीं ना कहीं वो डरते हैं रीच आउट करने से, क्योंकि उन्हें लगता है आप नाराज़ हो, गुस्सा हो, कुछ बोल दोगे, या आप किसी के इन्फ्लुएंस के अंडर हो, आपको कोई इन्फ्लुएंस करता है, उनके अगेंस्ट भड़काता है, ऐसा उन्हें लगता है, ठीक है। या फिर उन्हें कोई इन्फ्लुएंस करता है बार बार, जिसकी वजह से वो जितने जल्दी एक्शन लेनी चाहिए उतने जल्दी नहीं लेते हैं, बहुत वेट करवाते हैं, बहुत पेशेंस टेस्ट करते हैं आपका। अब ये पर्सन थर्ड पार्टी और आपके बीच, स्पेशली जिनके केस में थर्ड पार्टी है, मैं सिर्फ उनकी बात कर रही हूँ, थर्ड पार्टी और आपके बीच कोई फाइनल डिसीजन ले रहे हैं, ठीक है। आपके लिए ये पर्सन मुझे लगता है किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है, कुछ भी करेंगे, चाहे आप जो भी एक्सपेक्ट कर रहे हो इनसे, क्योंकि उनकी लाइफ में जो एक सुकून होता है, एक जो शांति होती है, एक जो आ, कहते हैं ना कि एक सुकून भरी नींद भी नहीं आ पा रही है इस पर्सन को, इतना ज़्यादा ये पर्सन स्ट्रेस में ही है। आपकी याद छोड़ती नहीं है पीछा इनका, कहीं ना कहीं टकरा जाते हैं या आपकी थॉट से या आपकी यादों से इनका दिन की रातें भरी रहती है, ठीक है। <clears throat> जो काफ़ी लोगों के बीच का एक जो एक मशक्क़त भरी एक आपकी लव लाइफ थी, जहाँ पे सारे प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स थे, फाइनली मुझे वो साइकिल, वो पीरियड ख़त्म होते हुए दिख रहा है। एंड सिर्फ खुशियाँ अट्रैक्ट कर रहे हो, सिर्फ अबंडेंस आपकी रिलेशनशिप में आ रहा है, ठीक है। बातें करके चीज़ें हल होंगी, ठीक है, क्लैरिटी आएगी सिचुएशन में। आपके पर्सन आपके, आप कितना इम्पोर्टेंस रखते हो उनकी ज़िंदगी में, वो चीज़ क्लियरली एक्सप्रेस भी करेंगे आपके सामने। कोई भी चीज़ जो अगेंस्ट जा रही है इस कनेक्शन के, चाहे वो थर्ड पार्टी हो, चाहे इनकी बैड हैबिट्स हो, चाहे कोई पैटर्न हो इस रिलेशनशिप का, ये उससे बाहर निकलना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि वो अपने साथ साथ आपको भी परेशानी करे, परेशानी दे या परेशान करे। They want to give stability, love, care, respect, attention to you, ठीक है। थर्ड पार्टी को छोड़ने वाले हैं ये पर्सन बहुत जल्द, एंड आपसे उस बारे में क्लैरिटी से बात भी करेंगे। हो सकता है प्रूव भी कर दे आपको कि मैंने छोड़ दिया है थर्ड पार्टी को पूरी तरह से, ठीक है। मुझे लगता है आप में से कुछ लोगों ने ये प्रण लिया है कि इस पर्सन को हील करना है, इनको सारी नेगेटिविटी से, नेगेटिव एनर्जी से बाहर निकालना है। कुछ लोग हैं ऐसे जिन्होंने डिसाइड ही कर लिया है कि मुझे इस पर्सन को हील करना है, इसको ठीक करना है अपने प्यार से, अपने हीलिंग एनर्जी से। Do it. अगर आप ऐसा करना चाह रहे हो, सच में करिए, ठीक है। मुझे लगता है कुछ लोग आप में से भी ऐसे हो जिनकी फैमिली उनको प्रेशर कर रही है शादी करने के लिए या शादी का डिसीजन लेने के लिए, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे कुछ अल्फ़ाबेट्स दिख रहे हैं, पहले वो बता देती हूँ। यहाँ पे बी है, बी फॉर बॉल, वी है, एल है, टी है, डी है, एच है, पी है, ई है, ए है, एम है, सी है, आर है, ओ है, एन है, एल है, जी है, ठीक है। यहाँ पे नंबर्स भी दिख रहे हैं कुछ मुझे। नंबर फोर सबसे पहले दिखा, फिर वन है, फाइव है, यहाँ पे एस भी है, डी भी है, डी। ओके, तो नंबर्स की बात करते हैं। यहाँ पे नंबर वन है, सिक्स है, थ्री है, फाइव है, नाइन है। दैट्स इट। सो कैसी लगी आपको ये रीडिंग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इस PORTAL के सारे जो भी अबंडेंस, जो भी ब्लेसिंग्स आपको मिलेगी, आई होप कि आप अच्छे से उसको एम्ब्रेस करोगे, क्लेम करोगे, ठीक है। एंड रीडिंग uh, के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और इंस्टाग्राम पे मैं रोज़ शॉर्ट वीडियोस डालती हूँ, आज भी मैंने डाला है। बहुत सारे लोगों ने मिस आउट कर दिया होगा क्योंकि मे बी आपने मुझे वहाँ पे फॉलो नहीं किया है, तो फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पे मैं शॉर्ट वीडियोस डालती हूँ, क्योंकि शॉर्ट वीडियोस यहाँ पे डालो तो उतना अच्छा बेनिफिट मुझे नहीं लगता कि सारे लोगों को हो पाता है, लेकिन जब मैं इंस्टाग्राम पे डालती हूँ बहुत ज़्यादा लोग देख पाते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ कम ऑन इंस्टाग्राम, आपको मैं डेफिनेटली निराश नहीं करूँगी, आपको अच्छे लगेंगे video. See you in next video, अपना ख्याल रखिएगा।